रक्षाबंधन पर भद्रा का साया, भद्रा काल में न बांधे राखी। भद्रा काल में राखी बांधना होता है अशुभ। जाने क्या है राखी बांधने का शुभ मुहूर्त। उन्नीस अगस्त को रक्षाबंधन का पावन त्योहार है। इस दिन बहनें अपने भाई की कलाइयों पर राखी बांधेंगी, वहीं भाई अपने बहनों की रक्षा का प्रण लेंगे। जैसा कि सबको मालूम ही होगा कि राखी बांधने का शुभ और अशुभ मुहूर्त होता है। ऐसे में ये जानना बेहद जरूरी है कि राखी कब बांधें। इससे पहले ये जान लीजिए कि इस बार रक्षाबंधन पर भद्रा की काली छाया पड़ रही है। हिंदू पंचांग के मुताबिक भद्रा काल में राखी बांधना और बंधवाना बेहद अशुभ फल देता है। ऐसे में ये भी जानना जरूरी है कि इस रक्षाबंधन के दिन भद्रा काल कब पड़ने वाला है और राखी बांधने का शुभ मुहूर्त कब से शुरू होगा। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं भद्रा होता क्या है, भद्रा कौन है, फिर जानेंगे इस रक्षाबंधन के दिन भद्रा काल कब से कब तक रहने वाला है। कौन है भद्रा? पुराणों के मुताबिक शनिदेव, जिनको न्याय का देवता कहा जाता है, उनकी बहन है, यानी सूर्यदेव की बेटी हैं भद्रा। उनके बारे में ये कहा जाता है कि भद्रा का स्वभाव बेहद क्रोध करने वाला है। उनके इस स्वभाव पर काबू पाने के लिए ब्रह्मा भगवान ने उन्हें पंचांग के एक मुख्य अंग विष्टिकरण में स्थान दिया था। उनके क्रोधी स्वभाव की वजह से ही कहा जाता है कि जब पंचांग के मुताबिक भद्रा काल चल रहा होता है, उस दौरान कोई भी शुभ कार्य और मांगलिक कार्य नहीं करनी चाहिए, क्योंकि भद्रा काल में शुभ कार्य करने से उसका फल बेहद ही अशुभ होता है। पौराणिक मान्यताओं के मुताबिक शूर्पणखा ने रावण को भद्रा काल में ही राखी बांधी थी और उसके बाद रावण का पूरा साम्राज्य उजड़ गया था। यही वजह है कि भद्रा काल में राखी नहीं बांधी जाती है। चलिए अब जानते हैं कि इस रक्षाबंधन पर भद्रा काल कब से शुरू होगा और उसका समापन कब होगा। इस राखी पर भद्रा काल सावन के शुक्ल चतुर्दशी यानी अठारह अगस्त दो हज़ार चौबीस को रात दो बजकर इक्कीस मिनट से शुरू होगा, जिसका समापन सावन के शुक्ल पूर्णिमा के सोमवार के दिन उन्नीस अगस्त को दोपहर एक बजकर उनतीस मिनट पर होगा। वहीं अब ये भी जान लेते हैं कि राखी बांधने का शुभ मुहूर्त क्या होगा। इस साल राखी बांधने का शुभ मुहूर्त उन्नीस अगस्त को दोपहर एक बजकर तीस मिनट से शुरू होगा, जो कि उन्नीस अगस्त की ही रात नौ बजकर आठ मिनट पर समापन हो जाएगा। ऐसे में इस साल रक्षाबंधन आप इन सात घंटे बत्तीस मिनट के अंदर ही बांध सकती हैं। बता दें, इस वीडियो में हिंदू पंचांग के जानकारों की जानकारी के आधार पर हर बात बताई गई है। ऐसे में किसी भी फैसले पर पहुंचने से पहले अपने नज़दीक के जानकार की सलाह जरूर लें। इस खबर में बस इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए जुड़े रहें वनइंडिया हिंदी के साथ।